तो दोस्तों, शाहिद कपूर सर की Teri Baton Mein Aisa Uljha Jiya फिल्म को रिलीज हुए आज पूरे 10 दिन हो चुके हैं और इस 10 दिन का official Box Office Collection film के मेकर्स की तरफ से आ चुका है। तो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि ये फिल्म 10 दिन में पूरे दुनिया भर से कितने करोड़ रुपए की कमाई की है और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि ये फिल्म Box Office पे हिट हुई या फ्लॉप। पूरा डिटेल से इस वीडियो में बताने वाले हैं। इससे पहले मेरी छोटी सी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैंने आज ही देखा है कि आप में से 99% से भी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो मेरी वीडियो को तो देखना पसंद करते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि इस फिल्म का बजट 50 करोड़ रुपया है और ये फिल्म अपने पहले दिन सिर्फ एडवांस बुकिंग से ही 2 करोड़ 11 लाख रुपए की कमाई कर ली थी। और वही बात करें इस फिल्म की Box Office Collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म अपने पहले दिन सिर्फ इंडिया से 6 करोड़ 70 लाख रुपए की कमाई की है, तो ही दूसरे दिन 9 करोड़ 65 लाख रुपए की, तो ही तीसरे दिन 10 करोड़ 75 लाख रुपए की, तो ही चौथे दिन 3 करोड़ 65 लाख रुपए की, तो ही पांचवें दिन 3 करोड़ 85 लाख रुपए की, तो ही छठे दिन 6 करोड़ 75 लाख रुपए की, तो ही सातवें दिन 3 करोड़ रुपए की, तो ही आठवें दिन 2 करोड़ 85 लाख रुपए की। और इस तरह से ये फिल्म 8 दिन में सिर्फ इंडिया से 47 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर ली है, तो ही पूरे दुनिया भर से 89 करोड़ 61 लाख रुपए की, जिसके बारे में फिल्म के मेकर्स की तरफ से एक पोस्टर शेयर करके बताया गया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों ये फिल्म कल अपने नौवें दिन सिर्फ इंडिया से 5 करोड़ रुपए की कमाई की है, तो वही पूरे दुनिया भर से 9 करोड़ रुपए की। तो इस तरह से ये फिल्म 9 दिन में पूरे दुनिया भर से अंठानवे करोड़ 61 लाख रुपए की कमाई कर ली है। और दोस्तों ये फिल्म आज अपने 10वें दिन दुनिया भर से 10 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो इस तरह से इस फिल्म का 10 दिन का टोटल कलेक्शन 108 करोड़ 61 लाख रुपए का हो जाएगा और इस फिल्म का बजट सिर्फ 50 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों ये फिल्म Box Office पे बहुत ही जल्द हिट साबित होने वाली है। पर दोस्तों अगर आपने इस फिल्म को देखा है तो आपको ये फिल्म कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।